तिलाइप में आपका स्वागत है आज कल आखों की समस्या आम बात हो गई है क्योंकि जादे तर लोग अपना समय मोबाइल या कम्प्यूटर पर ब्यतीत करते हैं जिससे सबसे ज़्यादा प्रभाव उनकी आखों पर पढ़ता है तो आएगे आज हम आखों की रोशनी को ते आप चाहें तो इसका सेवन दूद के साथ भी कर सकते हैं आवला आवला सेहत के साथ आखों की रोशनी के लिए भी काफी असरदार होता है यह एक ऐसा फल है जिससे आप कई अलग-अलग तरीकों से खा सकते हैं जिससे चटनी से लेकर आप अचार, मुरब्वे, जूस के र बहुत ही जादा उपयोगी और लावकारी हैं क्योंकि इसमें उमेगा-3 होता है जो हमारी आखों की रोशनी जल्दी से जल्द तेज करने में मदद करता हैं इसलिए हपते में 2-3 बार मसली का सेवन जरूर करना चाहिएं गाजर आखों को स्वस्त रखने के लिए बिटामि मदद गार होता है इसलिए आप रोजाना असलात के रूप में या जूस के रूप में आप गाजर का सीवन जरूर करें इसके अलावा अगर आप अपने पैरों के तल्वे परसरसों के तेल का रोजाना मालिस करते हैं तब हमारे सरीर आखों की रोशनी को मेंटें रखने में बहुत ही जादा मददगार होता है अगर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक से और कमेंट जरूर करें इसी तरह और भी हल्थ से जुड़ी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए धन्यवाद